कैटरीन कैफ के साथ स्क्रीन शेर नहीं करना चाहते विक्या कॉशल नमस्कार मैं शुर्तिय अंगत और आप सभी का स्वागत है आज की वीडियो में जबसे कैटरीना कैव और विकी कॉशल की शाधी हुई है दोनों किसी ना किसी बात को लेकर खबरों का हिस्सा रहते हैं अक्सर दोनों की तस्वीरे सोचल मीडिया पर सामने आती रहती हैं लेकिन इस वक्त जिस खबर को लेकर ये दोनों चर्चा में हैं वो फैंस को चौकाने वाली है। दरसल फरहार अक्तर एक फिल्म बना रहे हैं जो की रोड शिप पर आधारित है। इस फिल्म में कैटरीना कैफ, प्रियंका चूपरा और आलिया भट लीड रोल में नजल आने वाली हैं। फिल्म के निर्माता और निर्देशक फरहान अक्तर ये चाहते थे कि इस फिल्म में अभिनेता विकी कॉषल की एंट्री हो जाए। और वो अपनी नई नवेली दुल्हन कैटरीना कैफ के साथ स्क्रीन साजा करे। इस खबर के बाद फैंस भी काफी उत्साहित थे लेकि अब उनका साथ जादा नहीं चलेगा क्योंकि विकी कॉषल ने अपने फैंस को एक बड़ा जटका दिया है। पता चला है कि विकी कॉषल ने इस स्पंद को करने से इंकार कर दिया है। खबरों के माने तो विकी इस रोल को करने के लिए तयार हो गये थे लेकिन बाद में उन्होंने स्टोरी से अपने किरदार को मैच करवाया और जानने की कोशिस कर रहे हैं कि ये फिट बैठेगा क्या नहीं। रिपोर्ट्स की माने तो कुछ भी अभी क्लियर नहीं हो पाया है। सभी जानते हैं कि फरहान अक्तर एक शानदार निर्देशक है। विकी कॉषल की तरफ से शायद ही इस फिल्म के लिए किसी तरह का हाँ सामने आएगा। फरहाल अक्तर एक शांदार निर्देशक है और ये उन्होंने पहले भी जाहिद करके दिखाया है निश्य थी कि फिल्म काफी शांदार होने वाली है वर्क फ्रंट पर विकी कॉशन इस वक्त कई शांदार फिल्मों को लेकर चट्चा में है लंबे समय से उनकी फिल्म अश्वधामा बन कर नहीं तयार हुई है और किसी ना किसी कारण इस पर रोक लग जाती है इसके अलावा वो इस साल शांदार प्रोजेक्ट का हिस्सा बनेंगे ऐसी खबरे आ रही है बात करें कैटरीना कैफ की तो इस फिल्म के अलावा वो सल्मान खान के साल फिल्म टाइगर 3 का हिस्सा बनने वाली है और इसकी शूटिंग काफी समय से चल भी रही है जाहिर है कि इस बार फिर से वो पाकिस्तानी एजेन के किर्दार में धमागा करने वाली है सुत्रों की माने तो इस फिल्म में कैटरीना कैफ का अक्षन और भी दंदार होने वाला है बॉलिवुड की ऐसी ही चटपठी खबरों को देखने के लिए लाइक फॉलो और सब्सक्राइब करें वीडियो कसंदा आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें अगर या वीडियो आप हमारे फेस्बूक पेस पर देख रहें तो हमारे फेस्बूक पेस को फॉलो करें अगर या वीडियो आप हमारे यूट्यूब चानल पर देख रहें तो हमारे यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब करना ना फुले धन्यवाद